जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। तो दोस्तों, Air Force के 83 तेजस एयरक्राफ्ट और Army के लिए 118 अर्जुन मार्क वन ए टैंकों को खरीदने के बाद अब India Navy के ताकत को बढ़ाने के लिए project 75 आई के तहत खरीदे जाने वाले सबमरीन के लिए भी आगे बढ़ रहा है। और द हिंदू के एक रिपोर्ट में हाल ही में बताया गया है कि संभावित April महीने में डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से Navy के सबमरीनों के डील को लेकर कोई बड़ा डिसीजन लिया जाएगा। जबकि दूसरी तरफ indian Navy के सबमरीनों में इस्तेमाल करने के लिए जो एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम मतलब AIP सिस्टमों का निर्माण किया जा रहा है, उसके डेवलपमेंट में भी India को बड़ा एक सक्सेस मिला। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को project 75 आई submarine के डील को लेकर April के महीने में कौन सा बड़ा डिसीजन लिया जा सकता है उसके बारे में बताऊंगा, जबकि वीडियो के आखिरी हिस्से में India के AIP system मतलब एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम के अचीवमेंट के बारे में भी बताऊंगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए अमेरिका से तीस ड्रोन खरीदने के बात कहा जा रहा है और इन ड्रोन के डील के अलावा indian Navy के लंबे समय से पेंडिंग पड़ा हुआ project 75 आई के सबमरीन के डील को लेके भी April महीने में डिफेंस Acquisition Council द्वारा approval दिया जा सकता है। हाल ही में इस मामले में जानकारी रखने वाले उच्च अधिकारी की तरफ से बयान देते हुए कहा गया है कि March के महीने में डिफेंस Acquisition Council की तरफ से कोई नया डील का approval नहीं दिया जाएगा, बल्कि April के महीने में डिफेंस Acquisition Council ड्रोन और सबमरीन के डील के approval दे सकता है। दोस्तों, पिछले साल ही डिफेंस Acquisition Council के द्वारा दो इंडियन कंपनियों को पैंतालीस हजार करोड़ रुपए के लागत से बनाए जाने वाले छह सबमरीन के लिए स्ट्रेटेजिक पार्टनर चुना गया था और April महीने के डिफेंस Acquisition Council के approval के बाद संभावित कंपनियों के सामने रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल इशू किया जाएगा। रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल के तहत इन कंपनियों द्वारा फॉरेन ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चररों के साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मोड में indian Navy के लिए सबमरीनों के कॉन्सेप्ट को आगे लाना है। दोस्तों, इवन आपके जानकारी के लिए बता दूं कि India द्वारा ऑलरेडी पांच फॉरेन इक्विपमेंट मैन्युफैक्चररों को चुन लिया गया है और इन पांचों में से किसी एक कंपनी के साथ इंडियन स्ट्रेटेजिक पार्टनरों के समझौते के तहत एसपी मोड में मतलब स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मोड में इन सबमरीनों को भारत में निर्माण किया जाएगा। जिन पांच कंपनियों को ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर के रूप में चुना गया है उनमें साउथ कोरिया के Daewoo shipyard and marine engineering, France के नेवल ग्रुप, स्पेन के नेवेंशिया, रशिया के रोसावरन एक्सपोर्ट और जर्मनी के टिसेनक्रुप मरीन सिस्टम शामिल है। और जो दो भारत के स्ट्रेटेजिक पार्टनरों को चुना गया है उनमें सबसे प्रमुख है महाराष्ट्र स्थित मझगांव डॉक लिमिटेड और प्राइवेट कंपनी एल एन टी। दोस्तों, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में बनाए जाने वाले indian Navy के लिए सबसे महत्वपूर्ण डील है और डीपीपी के तरफ से ये स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के कॉन्सेप्ट को इसीलिए आगे लाया गया था ताकि इंडियन कंपनियों को भी महत्वपूर्ण डिफेंस डीलों में अपने भागीदारी बढ़ाने का मौका दिया जा सके। इवन दोस्तों, project 75 आई के सबमरीनों में ज्यादा से ज्यादा इंडियन निर्मित इक्विपमेंटों को लगाया जाएगा, जिनमें India के द्वारा डेवलप किया हुआ स्टील से लेके इंडियन हथियार, कंप्यूटिंग सिस्टम और एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम भी शामिल है। भारत में सबमरीन निर्माण में मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड को सबसे ज्यादा एक्सपीरियंस है। मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड द्वारा ऑलरेडी indian Navy के लिए एटीज में दो शिशुमार क्लास सबमरीनों का निर्माण किया जा चुका है, जिन्हें आज हम I N S की और आईएनएस शंकुल के नाम से जानते हैं। जबकि इसके अलावा मजेगांव डॉकयार्ड लिमिटेड में ही इंडियन Navy के कलवरी क्लास के सबमरीनों का भी निर्माण चल रहा है। मजेगांव डॉकयार्ड लिमिटेड फ्रांस के कंपनी नेवल ग्रुप की मदद से भारत में ही छह कलवरी क्लास के सबमरीनों का निर्माण कर रहा है, जिनमें से ऑलरेडी पहला और दूसरा सबमरीन मतलब आईएनएस कलवरी और आईएनएस कंदरी indian Navy में एक्टिव हो चुका है, जबकि तीसरा सबमरीन मतलब आईएनएस कंजर आज indian Navy में शामिल होगा। इसके अलावा इसका चौथा और पांचवा सबमरीन आईएनएस वेला और ins vagir फ़िलहाल अंडर सी ट्रायल है, जबकि इसका छठा मतलब सबसे आखिरी सबमरीन आईएनएस वाक्शी फ़िलहाल अंडर कंस्ट्रक्शन है। दोस्तों, कुल मिला के India ये पेंडिंग पड़ा हुआ डील को और डिले नहीं करना चाहता है और संभावित इसी वजह से ही डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ़ से अब जल्द से जल्द बाकी स्टेप को भी कंप्लीट करते हुए प्रोजेक्ट 75 आई के छह सबमरीनों के भी कंस्ट्रक्शन शुरू किया जा सकता है। इवन दोस्तों, India के लिए ये आखिरी मौका है जहाँ पे किसी अन्य देश से सबमरीनों को परचेज किया जा रहा है। इसके बाद indian Navy में जितना भी सबमरीन शामिल होगा, सबके सब India में ही निर्माण किया जाएगा। और इसी वजह से अब ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के ऊपर ध्यान दिया जा रहा है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी के बारे में जानकारी हासिल किया जा पाए और इंडिजीनियस इक्विपमेंटों को भी इसी वजह से ही सबसे अधिक मात्रा में इस्तेमाल करने का भी बात कहा जा रहा है। तो जब इंडिजीनियस इक्विपमेंटों का बात आता है तो सबमरीनों में इस्तेमाल होने वाले एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम एक महत्वपूर्ण इंडिजीनियस इक्विपमेंट के रूप में आगे आता है। भारत द्वारा एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम के ऊपर भी काफ़ी तेज गति से काम किया जा रहा है। हाल ही में इन सिस्टमों को लेकर India को एक बड़ा अचीवमेंट हुआ है। दोस्तों बेसिकली एक AIP system मतलब एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है जो नॉन न्यूक्लियर सबमरीनों को समुद्र के नीचे लंबे समय तक ऑपरेट करने में मदद करता है। खास करके इन सिस्टमों के मदद से बिना ऑक्सीजन के ही सबमरीनों के बैटरियों को चार्ज किया जा सकता है और DRDO अपने सबमरीनों में ऐसे इक्विपमेंटों को इंस्टॉल करने के लिए खुद का ही एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टमों का निर्माण कर रहा है। और हाल ही में इन सिस्टमों को लेकर जो अचीवमेंट हुआ है, वो असल में इसके लैंड बेस्ड परीक्षण को लेकर DRDO की तरफ़ से डेवलप किया हुआ यह नया एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टमों को हाल ही में यूज़र रिक्वायरमेंट के मुताबिक एंड्योरेंस मोड और मैक्स पावर मोड में टेस्ट किया गया। दोस्तों, ये air independent propulsion system basically DRDO के naval material research laboratory NMRL द्वारा बनाया जा रहा है, जबकि प्राइवेट कंपनी एलएनटी का भी भागीदारी है। रिपोर्टों के मुताबिक DRDO की तरफ़ से बनाए जाने वाले ये सिस्टम जल्द ही indian Navy के सबमरीनों में फिट होने के लिए भी तैयार हो जाएगा। इन सिस्टमों को फ़िलहाल जो कलवरी क्लास के सबमरीनों का निर्माण किया जा रहा है, उसमें भी फिट किया जाएगा, जबकि प्रोजेक्ट 75 आई के तहत बनाए जाने वाले सबमरीनों में भी DRDO निर्मित एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टमों को ही फिट किया जाएगा। कलवरी क्लास के सबमरीनों में पहला मेजर रिफिट के दरमियान ही इन AIP सिस्टमों को लगाया जाएगा और संभावित ये मेजर रिफिट सबमरीन के कमीशन के छह से सात साल के बाद होगा। मतलब ये संभावित 2023-24 से शुरू हो सकता है, क्योंकि indian Navy को अपना पहला कलवरी क्लास सबमरीन मतलब आईएनएस कलवरी 14 दिसंबर 2017 को मिला था। कलवरी क्लास सबमरीन में इन इक्विपमेंटों को फिट करने के लिए मेजर रिफिट के दरमियान इसके लेंथ को भी बढ़ाया जाएगा ताकि इन इक्विपमेंटों को आसानी से सबमरीन में लगाया जा सके। दोस्तों, इस तरीके का टेक्निक ऑलरेडी स्वीडन द्वारा अपने सबमरीनों के लिए भी आजमाया जा चुका है। स्वीडन द्वारा अपने एग्जिस्टिंग सबमरीन के लेंथ को बढ़ा करके बाद में उसमें AIP सिस्टमों को इंस्टॉल किया गया था। दोस्तों, फ़िलहाल जो indian Navy के लिए कलवरी क्लास के सबमरीनों को मजेगांव डॉकयार्ड लिमिटेड में बनाया जा रहा है, वो असल में फ्रांस के स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन का ही भारत का संस्करण है। फ्रांस के कंपनी नेवल ग्रुप की मदद से ही इन सबमरीनों को इंडियन Navy के लिए बनाया जा रहा है, जबकि फ्रांस के नेवल ग्रुप का यह भी कहना है कि ये सबमरीन असल में पाकिस्तानी Navy में इस्तेमाल होने वाला अगस्टा 90 बी क्लास सबमरीन की तुलना में एक जनरेशन आगे है। जबकि वहीं पे अगर दूसरे तरफ़ देखा जाए तो पाकिस्तान के अगस्टा 90 बी सबमरीनों में ऑलरेडी AIP system लगा हुआ है, जबकि इंडियन Navy के किसी भी सबमरीन में ऐसे AIP सिस्टमों को नहीं लगाया गया। indian Navy के द्वारा अपने बेड़े में पहला AIP system के रूप में इंडिजीनियस AIP सिस्टमों को ही लगाया जाएगा, जबकि पाकिस्तान AIP system के लिए अन्य देशों के ऊपर निर्भर कर रहा है। दोस्तों, India के स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन में जहाँ पे फ्यूल सेल का इस्तेमाल किया जाता है तो वहीं पे पाकिस्तान का अगस्टा 90 बी क्लास सबमरीन में एक अलग तरीके के सिस्टम का इस्तेमाल किया जाता है, जो स्टोर किया हुआ ऑक्सीजन को इथेनॉल के प्रेजेंट में बर्न करता है और उसके द्वारा स्टीम प्रोड्यूस करता है। स्टीम के द्वारा टरबाइन को घुमाया जाता है और इससे सबमरीन ऑपरेट होता है। पर दोस्तों, फ्यूल सेल इससे ज़्यादा आधुनिक और ज़्यादा रिलायबल सिस्टम होता है, क्योंकि ये AIP system के द्वारा समुद्र के नीचे बिना किसी झंझट के चार्ज भी हो सकता है। पाकिस्तान द्वारा सबमरीन के सेक्टर में चाइना से भी मदद लिया जा रहा है और चाइना के बनाया हुआ आठ सबमरीन पाकिस्तान द्वारा भी खरीदा जा रहा है। और दोस्तों, इन सबमरीनों में भी AIP system लगाए जाने का बात कहा जा रहा है, लेकिन दूसरी तरफ़ खबर यह भी है, जर्मन के जिस कंपनी से चाइना द्वारा इंजनों को खरीद के पाकिस्तानी Navy के सबमरीनों में फिट किया जाना था, फ़िलहाल उस कंपनी की तरफ़ से चाइना को इसका परमिशन नहीं दिया जा रहा है। दोस्तों, फ़िलहाल India सबमरीनों को निर्माण करने के लिए काफ़ी हद तक अपने ज़्यादातर इक्विपमेंटों का डेवलपमेंट कर चुका है, जबकि पाकिस्तान अभी भी सबमरीनों को अपग्रेड करने के लिए भी अन्य देशों के ऊपर डिपेंडेंट है। खास करके अगर पाकिस्तान के अगस्टा क्लास सबमरीनों को देखे तो इसे अपडेट करने के लिए पाकिस्तान द्वारा फ्रांस को रिक्वेस्ट किया गया था, लेकिन फ्रांस की तरफ़ से पाकिस्तान के रिक्वेस्ट को ठुकरा दिया गया। इवन पाकिस्तान अब टर्की के भरोसे में है कि टर्की किस तरीके से सबमरीनों को अपग्रेड करेगा, पर ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर फ्रांस होने की वजह से संभावित टर्की के पास भी ऐसा करने का क्षमता नहीं है। और अगर टर्की कहीं से भी टेक्नोलॉजी जुगाड़ करके इसको करने की तरफ़ आगे भी बढ़ता है तो इससे आने वाले समय में पाकिस्तान और टर्की दोनों देशों के ऊपर ही यूरोप के देशों की तरफ़ से हथियारों के प्रतिबंध लगाया जा सकता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।